नमश्कार ओम शान्ती, मैं हूँ नीरू और आप देख रहे हैं पीस निव्स गुलेटिन के शुरुआत से पहले एक नजर आज की हैडलाइन्स पर मुख्याले में युवाओं के लिए स्प्रीच्वल यूद पारलेमेंट समेलन संसा प्रमुक राज्योगी नी दादी रतन मोहिनी जी ने किया शुभारम टेलीविजन अभिनेता अभिनंधन जिंदल ने सुनाए अपने जीवन पल्टाने वाले अनुभाव ब्रमकुमारी संस्थान के चिकिसा प्रफाग के उपाध्यक बीके डॉक्टर प्रताप मिड्डाजी को पैरिस में मिला भारत गौरव अवार्ड का सम्मान पानिपत्मे संस्थान की अतरिक्त मुख्य प्रशाशी का बीके जैनती दीदी ने किया दादी जान की पॉजिटिव हैल्थ केर सेंटर का उत्खाटन इसके अलावा नव निर्मित सुक्थाम भवन का भी क्या शुभारम ब्रह्मा कुमारी संस्थान के मुख्याले में युवाओं के लिए स्प्रीच्वल यूद पार्लिमेंट समेलन का आयोजन हुआ जिसमें देश्वर के कई युवाओं ने बढ़ चड़ कर भाग लिया मनमोहिनी वन में अयोजित इस समेलंता उदखाटन संस्था प्रमोग और युवाओं प्रभा की अध्यक्षा राज योगिनी दादी रतन मोहिनी जी, महा सची बीके ब्रिज मोहन, युवा प्रभाग की उपाध्यक्षा बीके चंदरी का राष्टे सैयोजी का बीके कृती, दिल्ली से विश्व युवा केंदर के मुख्य नियंत्रत उदैशंकर सिंग, टेलीविजिन अभिनेता अभिन अगर इन चार बातों को सही तरीके से यूज करना आया, तो आपका जीवन आप जैसा चाहते हैं, वैसा बन सकते हैं। इसके बाद चोर्चा को आगे बढ़ाते हुए टेलीविजिन अभिनेता अभिनन जिंदर ने युवाव को साबधानी देने के लिए अपने संखर्श की कहानी सुनाई। इसके अलावा उन्होंने ब्रह्माकुमाई संस्थान से जुड़ने के बाद मिले मांसिक बल का भी जिक्र किया, तो वही उदेशंकर सिंग ने भी अपने महत्वपोन विजार व्यक्त किये। मेरी गल्फेंड बहुत ही लॉयल थी, यह चीज आपको बड़ी इंट्रेस्टिंग लगेगी क्योंकि आप यूथ है। मेरी शायद रास्ता मिलेगा ताकि उमान जाए। मैं शायद थिंक्स केट बेटर। ऐसा नहीं हुआ। और आज उसका बर्टे है। यह एक कोइंचिडेंस की बात है। लेकिन आज मेरे दिल और दिमाग में वो नहीं है। यह मुझे में एक बदलावा है। विश्व विद्याले कई होंगे लेकिन इस्वर्य विश्व विद्याले केवल पूरे इस भूलोक में केवल एक ही है। आप इसमें जो आज आए हैं आप अपने आपको गौरवान में समझेगा। प्रांस की राज्टानी पेरिस में प्रमक्मरइस संसान के मेडिकल विंग के वाइस प्रेसिडन बीके डॉक्टर प्रताप मिड्डा को भारत कौरव अवार्ण से समानित किया गया। फ्रांस की सीनेट में आयोजित यह भारत गौरव एवार्ट सम्हारो संस्कृती युवा संस्थान द्वारा आयोजित रहा यह एवार्ट सम्हारो 2012 से लगतार जारी है हाला की कोविड काल में यह आयोजन ओनलाइन रहा लेकिन रुका नहीं अब की बार इस सम्हारो में भारत समेथ 10 देशों के 31 भारतियों को भारत गौरव एवार्ट से सम्मानित किया गया जिन में सी एक नाम प्रम्हकुमारीज ग्लोबल हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर के मेडिकल डारेक्टर एवं ट्रस्टी बीके डॉक्टर पताप मिड्डा जी का भी रहा इस एवार्ट सेरिमनी में विशिष्ट अतिथी के तौर पर भारतियों मूल की पहली सांसत बनी श्रीमती पिकासो थिवो विनेट फ्रांस की सिनेटर एवं मिनिस्टर श्रीमती विक्टोरिया जैस्मेंट फ्रांस में भारतिय दूतावास की मंत्री श्रीमती श्रीला दत्ता कुमार संस्कृती युवा संस्था के इंटरनाशनल अथ्यक्ष पंडित सुरेश मिश्रा मशूर फिल्म निर्माता मधूर भंडार कर समित कई दिकज हस्तिया मौजूद रहे बीके डॉक्टर प्रताप मिड़ा जी के साथ इस सम्हारों में सीनियर राज्योगा टीचर बीके जैमेनी भी उपस्तित रहे ब्रमक महिस इंसान की अतिरिक्त मुख्य प्रशाशी का राज्योगीनी जैनती दीदी हरियाना के पानिपत दादी जान की पॉजिटिव हेल्थ केर सेंटर का उत्खाटन करने पहुची दादी जान की ये पॉजिटिव हेल्थ केर सेंटर ग्यान मांसरोवर के परिसर में बना हुआ है जिसके उद्खाटन अफसर पर बीके जयनते दीदी, सांसद, किशनलाल पवार, पंजाब जोन प्रभारी बीके प्रिम्रता दीदी, पानीपत सरकर प्रभारी बीके सरला दीदी, ग्यान मांसरोवर के निदेशर बीके भारत भूशन, मधुबन से वर्ष राज्योक शिक्षि महा महीं द्रौपती मुर्मुजी का जिक्र करते हुए कहा, कि मानेनिये द्रौपती मुर्मुजी अपने सबसे मुश्किल दौर में ब्रह्मो कुमारिस के संपर्क में आई थी, और आज वो देश के सबसे उच पद पर आजीन है, हमें उनसे प्रेणा लेनी चाहिए कारेक्रम को आगे बढ़ाते हुए बीके जैनती दीदी ने दादी जान की पॉजिटिव हेल्थ केर सेंक्टर के खुणने के बढ़ाई देते हुए सदा पॉजिटिव संकल्प द्वारा, तनाव मुक्त और स्वस्त रहने का मंत्र दिया, तो वही बीके प्रेमलता दीदी, बीके सरला दीदी और बीके भारत भूजण ने भी अपनी अपनी शबकामनाई व्यक्त की, इस हेल्थ केर सेंटर में एक बाबा का कमरा अथ्वा मेडिटेशन का भी कमरा बनाया गया है, और वहां पर भी थोरा सम्यवी बैठने से बहुत ये आत्मा को एक नई जान, एक नई प्रेनाए, एक शक्ति का अनुभव हो सकता, क्यों क्योंकि जब आत्मा शक्ति शाली है, तो कुछ भी कार्यस तो रीत इसे सहच हो जाता, ओ प्यारे भोला नाज शिव साजन, हम तेरे घर में आए हैं, और दुनिया में तुमारा नाम रोशन करके जाएंगे, रोशन करके जाएंगे, प्यारे हमारे शिव बाबा, जिनोंने ये जग रचा, जिनोंने इस जग के अंदर हम सब की आहूती ले रह और सब को अच्छी त्रयों मंग उत्सा भरती हूँ, तो उनका पार्ट भी ए था, तो दादी जान की पॉजिटिव हेल्प केर सेंटर, ये नाम निर्वेर भाई ने दिया इस कारे क्रम से एक दिन पूर, पानिपत के ओल्ड हाउजिंग बोर्ड कलोनी में नव निर्मित सुखदाम भवन का उद्घाटन, बीके प्रेम लता दीदी, बीके सरला दीदी, बीके भारत भूशन भाई और बीके रानी दीदी की उपस्तिती में, बीके जहनती जीते कमल हस्तों से हुआ, इसो पलक्ष में आरे कॉलेज के विशा सभागार में पब्लिक प्रोग्राम का आयोजन भी हुआ, जिसमें बतोर मुख्य अदिथी के तौर पर, सांसत संजे भाटिया, पानिपत उपायुक्त सुशील सार्वार उपस्तित रहे, और सेवा केंद्र दुआ और इश्वरे सेवाओं के विस्तार के लिए, ओल्ड हाउजिंग बोर्ड सेवा केंद्र प्रभाडी बेके कविता दीदी को अपनी शुब काम नहीं दी। अंबिकापुर के असकला गाउं में ग्राम बासियों ने ब्रह्मा कुमारिस के साथ मिलकर तलाब किनारे व्रक्षर रूपन किया। सर्गुजा संभाग के प्रभारी बिके विद्यदीदी के मांग दशन में आयोजित इसकार्यक्रम में मुख्यवंटसन रक्षर चगदीश चंत्राकर, उद्यान विभाग ग्राम सेवक संतुष कुमार सिंग, असकला गाउ सरपंच कौरी सिंग मुख्य तोर पर उपस्तित रहे। इस दौरां व्रक्षा रोपन के साथ सभी ने राज्यों के अभ्यास द्वारा शांती के प्रकम्पन भी फलाए। प्रतित कारे में अपना सहयोग दिया। चटरपूर सिवा केंद्र प्रभाली बीके शेल जादीदी के प्रेड़ना से पूरे चटरपूर के प्रतेक बीके सदस्ये ने कम से कम एक पौधा लगाने और उसकी देखबाल करने का संकल्प लिया है। इसी के चलते प्रभात जो एक नम्रता के भाव का प्रतीत है। इसी तरीके से हमें जीवन भर विनम्र और नम्र रहना है। ऐसे ही चटरपूर में विश्वनात कलोनी द्वारा व्रक्षा रोपन कार्यक्रम में सेवा केंद्र प्रभारी बीके रमा ने सभी को पौधा लगाने के साथ साथ अपने अंदर किसी एक गुण का बीजा रोपन करने का संदेश दिया। इस कार्यक्रम की एक खास बात और रहे कि किनर समाज के कैसा दस्यों ने भी इसमें भाग लिया और पौधे लगाये। सेवा केंद्र प्रभारी बीके सवीता और बीके गीता के मांग दशन में बड़े रूप सेवरक्षा रोपन किया गया। ऐसे ही दिल्ली के अमन विहार सेवा केंद्र दुआरा पबलिक पार्क में कार्यक्रम का आज़िन किया गया। जिसमें अमन विहार थाना प्रभारी अतिथी के रूप में शामिल हुए। सेवा केंद्र प्रभारी बीके पूनम ने इस दौरान कल्प तरू प्रजेक्ट की जानकारी देते हुए, प्रकरती के संरक्षा के अप्रती सजग रहने के लिए प्रतिज्या कराई। इसके बाद सभी ने मिलकर पार्क में व्रक्षा रोपन भी किया। सेवा केंद्र प्रभारी बीके रूमा ने कारेक्रम में सभी को सर्व प्रतम कल्प तरू प्रजेक्ट की जानकारी देते हुए, 400 लोगों को पोधे वित्रण किये। इसके अलावा बीके रूमा ने कारेक्रम में उपस्तित जिला न्याधीश प्रियंक सिंग्ला को प्रजेक्ट की जानकारी देते हुए इश्वर्य सवगार भेट की। ऐसे ही मद्यपर्दिश के एक खजुराहो, बेकन गाउ, अली राजपुर, गौालियर, हरपालपुर, मंडला, सारंगपुर और शाजापुर में भी कारेक्रमों का आहिजन किया गया, जिसमें भीके भेनों ने सभी को ज्यादा से ज्यादा व्रक्षार ओपन करने के लिए प्रेरिक्या ये तो थी मध्यप्रदेश में आईजित कारेक्रमों की कुछ जल गया, इसके अलावा हम आपको दिखाते हैं गुजरात के बंटवा, यूपी के बरीली, बिहार के बेको सराय, करनाटक के चिकमगलूर, उत्रखन के गणवाल, बेंगलूरू के जेपी नगर, वेस्ट बें अरियाना के सोनीपत, छतिसगड के बिलासपूर के जल क्या, जहां प्रकरती के संरक्षन के प्रति, जाग्रुकता फेलाने के साथ-साथ व्रक्षा रोपन भी क्या गया। जैसे जीन के लिए सांसों का साथ जरूरी है, पेडों के बिन जीवन यात्रा हो सकती ना पूरी है। एक एक हम व्रिक्ष लगाए, लाखों व्रिक्ष लग जाएंगे, हरी भरी होगी धर्ती, सरकी के सुख सब पाएंगे। आज की पुलेटिन में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई कबरों के साथ ओम शान्ती। झाल